नमस्कार दोस्तों, study voice चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। khand shiksha adhikari की परीक्षा अगस्त में होने वाली है। इसी को देखते हुए हम 2006 में khand shiksha adhikari की परीक्षा के पेपर के प्रश्नों का हल लेके आए हैं। पूर्व में इसे एसडीआई के नाम से जाना जाता था। इसमें हम 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को सिलेक्ट करके लाए हैं, जिससे कि आपको परीक्षा की तैयारी इसके अनुसार करने में मदद मिलेगी और आप अपनी तैयारी को अच्छे ढंग से आगे बढ़ा सकते हैं। तो आइए इन प्रश्नों को एक एक करके देखते हैं। पहला प्रश्न है कि वह अनुच्छेद जिसे सर्वोच्च न्यायालय ने इस प्रकार व्याख्यायित किया है कि उसमें समस्त कल्पनीय मानवाधिकार सम्मिलित हो गए, वह कौन सा है? तो वह अनुच्छेद 21 है। अनुच्छेद 21 का संबंध जीवन और दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित है और इस अनुच्छेद के अंतर्गत मानव जीवन के लिए सभी आवश्यक अधिकारों को शामिल किया गया है, इसीलिए इसे समस्त कल्पनीय मानवाधिकार सम्मिलित होने की बात इसमें की गई है। नेक्स्ट है कि किस प्रस्ताव का संबंध संघीय बजट से है? तो वह कटौती प्रस्ताव। अगला प्रश्न है तीसरा कि राष्ट्रपति लोकसभा में कितने आंग्ल भारतीय सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत कर सकते हैं। और किस अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद 331 के तहत। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन से रिपोर्ट प्रशासकीय तंत्र से संबंधित थी? तो ये थी पाल एप्लबी रिपोर्ट। अगला प्रश्न है कि पंचायतों में अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण का आधार क्या है? तो इसका आधार है लिंग और जाति, क्योंकि इसमें महिलाओं तथा जाति के आधार पर ओबीसी, एसटी, एससी को आरक्षण का प्रावधान पंचायतों में किया गया है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा संस्कृति की उत्तरी सीमा का निर्धारण कौन स्थल करता है? तो यह स्थल करता है मांडा। मांडा जम्मू कश्मीर में स्थित है। और हड़प्पा सभ्यता के पश्चिमी स्थल की बात की जाए तो यह स्थल है सुतकांगेडोर, जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में स्थित है। और सबसे पूर्वी स्थल की बात की जाए तो यह है आलमगीरपुर, जो कि मेरठ में स्थित है उत्तर प्रदेश के। और सबसे दक्षिणी स्थल की बात की जाए तो ये दैमाबाद, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि गायत्री मंत्र किस ग्रंथ का हिस्सा है? तो गायत्री मंत्र ऋग्वेद का हिस्सा है। तो ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। कुल चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। और ऋग्वेद में कुल दस मंडल तथा एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। और ऋग्वेद के पुरोहित को होत्री कहा जाता था। अस्तोमा सदगमय ऋग्वेद से ही लिया गया है। अब ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराग युद्ध का वर्णन है, क्योंकि कभी-कभी पूछ लेता है। तो यह युद्ध हुआ था राजा सुदास और दस राजाओं के बीच। तो इसका उल्लेख किस मंडल में है? सातवें मंडल में है ऋग्वेद के।
आठवां है कि गुप्त अभिलेखों में उल्लेखित दीनार किसका सूचक था? तो ये स्वर्ण सिक्के का सूचक था। अगर पूछे कि गुप्त काल में चांदी की मुद्राओं किस नाम से जानी जाती थी, तो ये रूपक नाम से जानी जाती थी। ये प्रश्न भी आया है कि सबसे अधिक स्वर्ण सिक्के किस शासकों ने चलाए, तो वो चलाए थे गुप्तों ने। अगर ये प्रश्न बने कि सबसे शुद्ध स्वर्ण सिक्के किस वंश के शासकों ने चलाए, तो कुषाण वंश के शासकों ने चलाए थे। नेक्स्ट प्रश्न है कि आगरा को किस शासक ने अपनी राजधानी बनाया था? तो सिकंदर लोदी ने बनाया था। अब लोदी वंश की बात करते हैं तो लोदी वंश की स्थापना बहलोल लोदी ने की थी और ये अफगानी थे। और लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। नेक्स्ट प्रश्न है कि किसने कहा था कि हुनोज दिल्ली दूरस्थ? तो ये कहा था निजामुद्दीन औलिया ने और यह कहा था तुगलक वंश के संस्थापक गयासुद्दीन तुगलक के विषय में। तो निजामुद्दीन औलिया को एक और नाम से जाना जाता था, इनका जो लोकप्रिय नाम था महबूब ए इलाही। नेक्स्ट प्रश्न है कि जहांगीर ने किसे नादिर उल जमा की उपाधि प्रदान की थी? तो ये प्रदान की थी अबुल हसन को। तो जहांगीर का काल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। जहांगीर के काल में कुछ प्रमुख चित्रकार जैसे उस्ताद मंसूर और बिशन दास भी थे। नेक्स्ट प्रश्न है बारहवां कि बंगाल विभाजन का कर्जन का वास्तविक उद्देश्य क्या था? तो इस उसका उद्देश्य था राष्ट्रीय शक्तियों को कमजोर करना। तो बंगाल विभाजन की घोषणा 19 जुलाई को कर्जन ने की और बंगाल विभाजन लागू हो गया 16 अक्टूबर को 1905 में। तेरहवां प्रश्न है कि किस क्षेत्र में तालुकदारों ने 1814 से 17 की अवधि में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विद्रोह किया? तो ये किया था उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में। चौदहवां प्रश्न है कि खिलाफत आंदोलन के साथ कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया गया था? तो ये प्रारंभ किया गया था असहयोग आंदोलन। तो ये भी याद रखिए कि असहयोग आंदोलन से 20 में शुरू हुआ था और इस आंदोलन का उद्देश्य रखा गया था कि एक वर्ष में देश को स्वराज की प्राप्ति कराना। पंद्रहवां क्वेश्चन है कि सन्यासी विद्रोह कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था बंगाल में। और सन्यासी विद्रोह हुआ था सत्रह से लेकर 1800 तक और अंग्रेजों के खिलाफ ये विद्रोह था। और इसी सन्यासी विद्रोह पर आनंद मठ पुस्तक की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी। और सन्यासी विद्रोह के कुछ नेताओं में जैसे देवी चौधरानी, भवानी पाठक, मंजर शाह आदि थे। सोलहवां प्रश्न है कि मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो ये थे बिरसा मुंडा। और मुंडा विद्रोह हुआ था झारखंड में, जी अट्ठारह सौ नब्बे पंचानवे के आसपास हुआ था।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा, निम्न में से उन्नीस सौ इकतीस में गुरुवायूर मंदिर में अछूतों के प्रवेश संबंधी नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था टी एस तिरुमाम्बू ने। और इसके अन्य नेताओं में जैसे केलप्पन थे, गोपालन थे, ये लोग भी इस आंदोलन के नेता थे। नेक्स्ट है कि किसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का निरसन किया था? तो ये किया था लॉर्ड रिपन ने। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 में लॉर्ड रिपन ने लाया था और इसका उद्देश्य था देसी भाषा के समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगाना। और इस एक्ट से बचने के लिए रातों रात अमृत बाजार पत्रिका बंगाली से अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होने लगे। नेक्स्ट है कि कौन उन्नीस सौ उनतालीस में All India State People's Congress का अध्यक्ष चुना गया था? तो ये चुने गए थे जवाहरलाल नेहरू। बीसवां प्रश्न है कि किस पत्र को 1932 में हरिजन बंधु में परिवर्तित कर दिया गया था? तो ये नवजीवन को कर दिया गया था, महात्मा गांधी के थे पत्र। नेक्स्ट है इक्कीसवां प्रश्न है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में तिलक ने घोषणा की कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा? तो ये किया था लखनऊ अधिवेशन जो 1916 में हुआ था। बाईसवां प्रश्न है कि नमक सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था अब्बास तैयब ने। नेक्स्ट प्रश्न है तेईसवां कि फिलासफी ऑफ बम के लेखक कौन थे? तो ये थे भगवती चरण बोहरा। अगला प्रश्न है कि कांग्रेस ने पूर्ण स्वाधीनता का या पूर्ण स्वराज का लक्ष्य कब रखा था? तो ये उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में ये लक्ष्य रखा गया था। लाहौर किस नदी किनारे था? रावी नदी किनारे। नेक्स्ट पच्चीसवां प्रश्न है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बांग्ला की रचना किस आंदोलन के दौरान की थी? तो ये की थी स्वदेशी आंदोलन के दौरान। स्वदेशी आंदोलन कब हुआ था शुरू? 1905 में बंगाल विभाजन के विरोध में शुरू किया गया था। तो रविन्द्रनाथ टैगोर विश्व के इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने बांग्लादेश के राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला की रचना की तथा भारत के राष्ट्रगीत वंदे मातरम की रचना भी इन्होंने की।
छब्बीसवां प्रश्न है कि दिन के प्रकाश में हरित पर्णों का क्लोरोफिल किस वर्ण में प्रदीप्त होता है? तो ये होता है लाल रंग में। सत्ताईसवां प्रश्न है कि दांत कर्बुरित हो जाते हैं जब पेयजल में क्या प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो जब फ्लोरीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है तो दांत कर्बुरित हो जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि हृदय कब आराम करता है? तो हृदय दो धड़कनों के बीच आराम करता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षाओं में आ गया है, इसको आमतौर पर लोग गलत करके चले आते हैं, तो इसमें जानना जरूरी है कि दो धड़कनों के बीच हृदय आराम करता है। उनतीसवां प्रश्न है कि किस अंग के खराब हो जाने पर डायलिसिस की जाती है? तो किडनी के खराब हो जाने पर डायलिसिस की प्रक्रिया की जाती है। तीसवां प्रश्न है कि विकिरण चिकित्सा में कोबाल्ट साठ का प्रयोग क्यों किया जाता है? इसलिए किया जाता है कि क्योंकि इसमें गामा किरणों की उपस्थिति होती है। इकतीसवां प्रश्न है कि सामाजिक वानिकी हेतु किस प्रकार के वृक्षों के रोपण को प्रोत्साहित किया जाता है? तो ये किया जाता है बहुउपयोगी वृक्षों को, जिनका विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग किया जा सके। बत्तीसवां प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी मछली है? तो उन विकल्पों में फ्लाइंग फिश ही एकमात्र मछली थी। तैंतीसवां प्रश्न है कि कौन सा पक्षी 300 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से हवा में गोता लगा सकता है? तो वह है पेरेग्रीन फॉल्कन पक्षी। अब चौंतीसवां प्रश्न है कि मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की सीमा बांग्लादेश से लगती है लेकिन मणिपुर की नहीं लगती। प्रश्न पूछा गया था कि इनमें से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती? तो मणिपुर की नहीं लगती है, बाकी मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की लगती है। साथ ही दो और राज्य हैं जिनकी सीमा मेघालय से लगती है, तो वो है पश्चिम बंगाल और असम। नेक्स्ट प्रश्न है कि माटा टीला बांध किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगर यह प्रश्न आ जाए कि माटा टीला बांध किस नदी पर स्थित है, तो ये बेतवा नदी पर स्थित है। छत्तीसवां प्रश्न है कि लौह अयस्क का सर्वाधिक निर्यात किस बंदरगाह से होता है? तो ये मार्मागोवा बंदरगाह से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान की सीमा अफगानिस्तान से लगती है लेकिन रूस की नहीं लगती है। अब ये मध्य एशियाई देश हैं, उनके हम राजधानियों को जान लेते हैं। उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है, तुर्कमेनिस्तान की राजधानी अश्खाबाद है, ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे है। एक और देश किर्गिस्तान है जिसकी राजधानी बिश्केक है।
अड़तीसवां प्रश्न है कि दक्षिण से उत्तर की ओर देशों को क्रम में सजाना था, तो सबसे दक, ये सब देश अफ्रीका महाद्वीप के हैं, तो सबसे दक्षिण में इसमें विकल्पों में दक्षिण अफ्रीका था, उसके ऊपर उत्तर में तंजानिया, उसके उत्तर में नाइजीरिया और उसके उत्तर में अल्जीरिया था। नेक्स्ट है कि कार्बेट नेशनल पार्क के निकटतम रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो वह है रामनगर। अब कार्बेट नेशनल पार्क भारत का पहला राष्ट्रीय पार्क था। इसकी स्थापना 1936 में की गई थी। पूर्व में इस पार्क का नाम हेली नेशनल पार्क था और इस यह उत्तराखंड के नैनीताल जिले में पड़ता है और राम रामगंगा नदी इस पार्क से होकर गुजरती है। ये भी प्रश्न एक बार आया है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क से होकर कौन सी नदी गुजरती है, तो आंसर होगा रामगंगा नदी। चालीसवां प्रश्न है कि पर्यावरण विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है नई दिल्ली में। इकतालीसवां है कि राष्ट्रीय एड्स शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये पुणे में स्थित है। बयालीसवां प्रश्न है कि भारत निर्माण योजना की घोषणा किस बजट में की गई थी? तो ये की गई थी 2005-6 के बजट में। और भारत निर्माण योजना में छह प्रमुख क्षेत्रों के विकास पर बल दिया गया था। ये क्षेत्र हैं बिजली, सड़क, पानी यानी बीएसपी प्लस तीन और क्षेत्र हैं सिंचाई, दूरसंचार, आवास। नेक्स्ट है कि संघ के बजट में राजस्व की सबसे बड़ी मद कौन सी होती है? राजस्व व्यय की तो होती है ब्याज की अदायगी। राजस्व व्यय की सबसे बड़ी मद ब्याज की अदायगी है। चौवालीसवां प्रश्न है कि भारत में मुद्रास्फीति किसके द्वारा मापी जाती है? तो ये मापी जाती है थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है कि शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देश कौन कौन से हैं? तो शंघाई सहयोग संगठन के वर्तमान में आठ सदस्य देश हैं। उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, चीन, रूस, भारत और पाकिस्तान। छियालीसवां प्रश्न है कि पचास प्रमुख कंपनियों पर आधारित कौन सा सूचकांक है? तो वह निफ्टी सूचकांक। सैंतालीसवां प्रश्न है, भारत से चमड़े का सबसे ज़्यादा आयात कौन देश करता है? तो अमेरिका करता है। अड़तालीसवां प्रश्न है कि प्रमुख लौंग उत्पादक राज्य भारत में कौन कौन से हैं? तो तमिलनाडु है, फिर कर्नाटक और केरल है।
उनचासवां प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में से किसका अंशदान भारत के घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक है? तो दिए गए विकल्पों में सेवाओं का था उस समय योगदान सर्वाधिक। अंतिम प्रश्न है पचासवां प्रश्न कि विटामिन बी बारह में कोबाल्ट पाया जाता है और हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम तत्व पाया जाता है तथा चाल्कोपायराइट तांबे का अयस्क है। इन सबको सुमेलित करना था, जो सुमेलित करके इसमें दिया हुआ है। तो दोस्तों ये एस डी आई की परीक्षा जो आज khand shiksha adhikari के नाम से जानी जा रही है, इसके 2006 के परीक्षा में आए हुए प्रश्नों में से अति महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों को सिलेक्ट करके मैं लाया था। तो इन प्रश्नों के अनुसार आप अपनी तैयारी कर कर सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं, ताकि यदि अगस्त में परीक्षा हो जाती है तो उसके अनुसार आपको इसमें काफ़ी मदद मिलेगी। तो वीडियो देखने के बाद यदि आपको ये प्रश्न सब सिलेक्ट करके जो मैं लाया था अच्छे लगे तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा जिनको ये परीक्षा में शामिल होना है। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।